तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज की video होने वाली है kinemaster के ऊपर, जो कि है पार्ट थ्री। तो और पार्ट्स अगर आपको चाहिए तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी ऑन कर देना ताकि अगली video की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आज की इस video में मैं आपको सिखाने वाला हूँ Chroma key ऑप्शन, मतलब कि आप अपने कोई भी video का बैकग्राउंड कैसे हटा सकते हैं और video में टेक्स्ट डालने के लिए। तो पहले हम सीखते हैं Chroma key. तो Chroma के लिए पहले हम प्लस का ऑप्शन दबाएंगे और उसमें यूट्यूब वाला सिक्सटीन रेशियो नाइन ले लेंगे। तो इस तरह से हम लेने के बाद अपने video का जो बैकग्राउंड हटाने के बाद हमारा जो बैकग्राउंड रहेगा हम उस बैकग्राउंड को लेंगे। तो मान लो मैं स्क्रीनशॉट में जाके कोई भी एक बैकग्राउंड लेता हूँ, जैसे कि मैं एक जंगल वाला था मेरे पास, मैं उसको लेता हूँ। ये देखिए, ये है जंगल वाला बैकग्राउंड, मैं इसे ले लिया हूँ। तो अब इसकी ड्यूरेशन हम थोड़ी सी बढ़ा देंगे क्योंकि हमारी video की भी ड्यूरेशन थोड़ी लंबी है। अब इसके स्टार्टिंग में जाके हम लेयर वाले ऑप्शन से अपनी video डालेंगे। अगर आप मीडिया वाले ऑप्शन से डालते हैं तो आपको आ, Chroma key वाला ऑप्शन नहीं मिलेगा, क्योंकि मीडिया में Chroma key नहीं हो सकता है। इसलिए हम मीडिया में जाके लेयर में जाएंगे, ये लेयर में जाके मीडिया में गए और उसके बाद हम जाएंगे किसमें, कैमरा से जाके कोई भी एक वीडियोस ले लेंगे। तो जैसे कि मैं ये video ले लेता हूँ। अब मेरे पास सिर्फ इतने एरिया में ग्रीन स्क्रीन था और इस एरिया में ग्रीन स्क्रीन नहीं था, तो अब मुझे इतने एरिया को काटना पड़ेगा। तो उसको काटने के लिए मैं पहले जाऊंगा क्रॉपिंग में, और क्रॉपिंग में जाने के बाद मैं इसे कुछ इस तरीके से काट दूंगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं इसे काट दिया हूँ। अब हम राइट दबाएंगे यहाँ से। अब ये राइट दब गया है। अब जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें हम जाएंगे और इसकी पोजीशन सेट कर लेंगे। जैसे कि मैं इसकी पोजीशन रखता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो ये मेरी पोजीशन सेट हो गई है। अब देखिए, अरे ये ऐड आ गया। तो अब देखिए यहाँ से हम जाएंगे Chroma key वाले ऑप्शन में, जहाँ से आप कोई भी एक कलर को हटा सकते हैं। तो अभी देखिए मैं ग्रीन कलर का स्क्रीन लिया हूँ, तो मैं ग्रीन कलर को इनेबल कर दूँगा। यहाँ देखिए की कलर दिखा रहा है, इसे आप ग्रीन ब्लू जो भी आपके उसमें है चेंज कर सकते हैं। तो ये मैंने ग्रीन कलर ले लिया। अब देखिए ये हम जाएंगे अगर डिटेल कर्व में, तो हम थोड़े से डिटेल कर्व के साथ ही इसे बहुत ही अच्छा ग्रीन स्क्रीन बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने डिटेल कर्व मार दिया है। तो अब देखिए पूरा बैकग्राउंड इरेज हो गया है। तो इसी तरीके से आप भी इसे आ, कर सकते हैं और क्या बोलते हैं अपनी वीडियोस को एडिट कर सकते हैं। तो अब देखिए मैं जैसे इसे प्ले करके दिखाता हूँ तो इसका जो बैकग्राउंड है वो हट गया है। ये देखिए, तो पूरा बैकग्राउंड इसका हट गया है। तो Chroma key वाला ऑप्शन आपको मैं बता दिया हूँ, इसलिए अब मैं इसे डिलीट मार देता हूँ। अब आएंगे किसी भी एक video पे। अब अगर आपको टेक्स्ट लेना है तो टेक्स्ट डालते हैं। तो मुझे इसी video में टेक्स्ट लेना था, पर मैं गलती से इसे डिलीट कर दिया। तो अगर आपसे कोई काम गलती से हो जाए तो ये जो ऑप्शन है ये उसी के लिए बना है। अगर आप इसे दबाते हैं तो ये आपका वापस आ जाएगा, फिर दबाते हैं तो ये भी वापस आ जाएगा। तो ये देखिए ये वापस आ गया, ये अंडू का ऑप्शन इसीलिए होता है। तो अब यहाँ से मुझे इसमें टेक्स्ट डालना है, जैसे कि वेलकम लिखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर स्टार्टिंग से हम लोग लिख सकते हैं वेलकम. तो लेयर में जाएंगे और टेक्स्ट में जाएंगे और यहाँ लिख देंगे अपन welcome, W E L C O M E, welcome लिख दिए। अब हम दबाएंगे ओके। तो ओके दबाने के बाद ये देखिए हमारे पास ये वेलकम आ गया है। तो वेलकम का अगर ए में जाएंगे, डबल ए मतलब कि जो होता है उसका फंट होता है। तो यहाँ आपको kinemaster से बहुत सारे फंड्स मिल जाते हैं। ये दो पार्ट में आते हैं, एक एंड्रॉयड के लिए आते हैं और एक लैटिन के लिए। तो लैटिन में जाएंगे तो आपको और अच्छे अच्छे आ जाएंगे। तो जैसे कि मैं ले लेता हूँ ये कैनवेव ले लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको दिखा दिया कैनवेव। अब यहाँ से आप राइट दबा सकते हैं। तो ये वेलकम कुछ इस तरीके से लिखा गया। अब आप इसकी पोजीशन भी सेट कर सकते हैं। तो मैं मान लो इसकी पोजीशन यहाँ रखता हूँ, ये टॉप लेफ़्ट कॉर्नर में। तो यहाँ से इसकी पोजीशन सेट हो गई। और अब ये जो टूल दिख रहा है आपको यहाँ पर, इससे आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं इसका कलर लेता हूँ ब्लैक, तो ये देखिए ये ब्लैक में आ गया। तो ये ब्लैक में भी आ गया। अब जैसे कि मैं इसका आउटलाइन डालना चाहता हूँ तो मैं जाऊँगा यहाँ नीचे और यहाँ से आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि मैंने आपको पिछली video में बता दी। अगर आपने पिछली video नहीं देखी तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में कब से डाल दिया हूँ, तो आप जाके तुरंत देखिए। तो मैं जाऊँगा इस आउटलाइन वाले ऑप्शन में और इसे इनेबल कर दूँगा। अब देखिए मेरे को ब्लैक नहीं चाहिए, मेरे को चाहिए इसमें ग्रीन या फिर वाइट। तो जैसे कि मैं वाइट लेता हूँ और राइट दबाता हूँ तो देखिए ये मस्त टाइप का बैकग्राउंड आ गया इसमें, मतलब कि आउटलाइन। तो ये आउटलाइन भी डाल दिया। अब अगर मैं इसमें जाके इन एनिमेशन में जाता हूँ तो इसकी इन एनिमेशन भी आपको बहुत सारी मिल जाएगी। इसका भी मैंने आपको पिछली video में बता दिया है सारी चीज़, तो आप जाके उस video को देख सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में। जैसे कि मैं ले लेता हूँ लेटर बाय लेटर, तो ये देखिए वेलकम ये लिखा आ रहा है। अब अगर हम आउट एनिमेशन ओवरऑल एनिमेशन में जाते हैं तो ये बताएगा कि आपको ये पूरे फ्रेम में ये कैसा करेगा। अगर आप ब्लिंकर शो लेंगे तो ये ऐसे ब्लिंक होते जाएगा। तो देखते हैं ब्लिंकर शो लेते हैं। और अब देखिए यहाँ पर मैं ले लेता हूँ आउट एनिमेशन। तो आउट एनिमेशन में कोई भी एक ले लीजिए, स्लाइड राइट ले लेते हैं। अब देखिए ये क्या बोलते हैं, हमारा टेक्स्ट ये बन गया है। तो जैसे कि मैं प्ले करता हूँ तो देखिए ये वेलकम लिखा गया, ब्लिंकर शो आ रहा है। अब ब्लिंक शो अच्छा नहीं लग रहा है अगर आपको तो ओवरऑल एनिमेशन में जाइए और इसे नन कर दीजिए, तो ये प्लेन रहेगा। अब देखिए तो ये हो गया। और यहाँ तक आपको लेना है welcome. ये अब आपको लिखना है जैसे कि टू, तो यहाँ लेयर में जाइए और टेक्स्ट में जाइए और यहाँ लिख दीजिए टी ओ टू। और अब आपको इसकी भी सब चीज़ सेट करना पड़ेगा, जैसे कि फॉन्ट्स इसके लैटिन में जाके कैनवेव लेना पड़ेगा और इसका कलर को आपको ब्लैक करना पड़ेगा और आउटलाइन में जाके आपको इसका आउटलाइन इनेबल करके इसका आउटलाइन कलर वाइट लेना पड़ेगा। तो ये देखिए welcome to आ गया। अब मुझे इसका टू को इतना ही रखना है। तो जैसे कि ये welcome आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इस पोजीशन में ख़त्म हो रहा है, ये जो रेड लाइन दिख रही है उस पोजीशन में ले आना है इसको और टू को दबाना है और इसे पकड़ के इस पोजीशन में वापस ले आना है। मतलब welcome और टू की एंड पोजीशन दोनों साथ में रहनी चाहिए। तो अब ये welcome और टू दोनों हो गया है। और यहाँ पर से अगर हम इस टाइमलाइन में
हो गया है, तीनों हो गया।
तो अब अगर हमको इसमें कोई तीसरा टेक्स्ट डालना है तो फिर से हम लेयर में जाके टेक्स्ट डालेंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे अपना कुछ भी लिखना है। तो जैसे कि मैं लिख देता हूँ अपने चैनल का नाम, तो ये मैंने लिख दिया अपने चैनल का नाम। अब इसे मैं ओके दबाता हूँ और ये देखिए ये यहाँ पर ब्रांड न्यू लिखा के आ गया है। तो अब हम इसके पोजीशन सेट करेंगे और इसका फॉन्ट भी सेट करेंगे और अब अपने को करना है इसका कलर सेट, तो हम इसका कलर भी सेट कर दीजिए। अब हम इसका आउटलाइन सेट करेंगे, तो आउटलाइन को इनेबल करते हैं और कलर को वाइट करते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ये आपको मिल जाएगा। अब आपको चाहिए कि ये एक एक करके डिसअपियर हो, तो इसे हल्का हल्का बढ़ा दीजिए। तो देखिए पहले यहाँ अगर आप देखेंगे तो मैंने कुछ इस तरीके से इसे कर दिया है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर से ये welcome ख़त्म हो जाएगा, ये टू ख़त्म हो जाएगा, ये मल्टीटास्किंग करते हुए ख़त्म हो जाएगा। तो अब आपको इसकी इन एनिमेशन तो ले ली, आउट एनिमेशन हम ले लेते हैं, मान लो फेड। तो ये बहुत ही अच्छा आएगा अगर हम सबके आउट एनिमेशन को फेड ले लेंगे और सबके इन एनिमेशन को आ, अगर सबके इन एनिमेशन को हम लेते हैं, मान लो हम लेते हैं सबके इन एनिमेशन को लेटर बाय लेटर, तो welcome का हमने ले लिया। अब टू का इन एनिमेशन लेते हैं हम, ये लेटर बाय लेटर, और मल्टीटास्किंग Kartavya का भी लेते हैं इन एनिमेशन हम लेटर बाय लेटर। और अगर हम इस video को प्ले करते हैं तो देखिए आपको किस तरीके से मिल जाता है ये।
ये देखिए welcome लिखा गया, अब ये टू भी लिखा गया और ये मल्टीटास्किंग Kartavya भी लिखा गया और तीनों एक एक करके डिसअपियर हो गए। तो ये बहुत ही अच्छी video बन के आ जाती है। तो ये मैंने आपको टेक्स्ट डालने का भी ऑप्शन बता दिया है और ये देखिए Chroma key का भी ऑप्शन बता दिया है। तो ये देखिए बैकग्राउंड में अपने वीडियोस में कैसे इरेज करता हूँ वो भी आपको बता दिया हूँ। तो ये देखिए अब इसके प्ले करते हैं। तो ये देखिए ये पूरा बैकग्राउंड हट गया है और ये ऐसे करके आप टेक्स्ट भी डाल सकते हैं अपने डिसायर्ड पोजीशन में। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे इसकी नेक्स्ट video में नेक्स्ट ट्यूटोरियल के साथ।